मेरे पेपर दा विश्या भी बहुत लंबेरा है मैं अपने समय दी सीमा विच रहा के आप जी नाल पर मुख गरंथा जड़े दमदमिंट एक साल वल्लो जड़े रचित ने परकाशिद कीते गएने उनना बारे ब्रीफ इंट्रोड़ेक्शन टाइप आप जी नाल विचार सांज पावाँगा इदे नाल ही मैं कोशिश करांगा के जड़ा दमदमिंट एक साल वल्लो मौ जूदा समय दे दुरान जड़ा साहित परकाशिद कीता जार्यावा ओधी लिस्ट भी मैं इस पेपर विच दित्ती होईया ओधे मुताबक भी आप जी नाल विचार सांज पावाँगा मैं अपने पेपर दे उपर फोकस करदा होया अपने पेपर दी रंबता करदा जे में के मेरे पेपर दा विशा दास देता गया के दमदमी टकसाल रचित साहित दा विशलेशनात्मक अध्यान टकसाल शब्द दे अर्थां बारे कोई बहुता मात पे दसानू मिलदा ने शब्दी येदे कोशगार तर्थ कड़े टके कड़न्दा कार अर्थात ओ सत्हान जिते सिख्यानों कड़के उनना उपर समकाली शाषन दी मोर लगाके मुद्रा त्यार कीती जन्दी है जे अपन्टक साल दी पावनात्मक पर बाशावाल त्यान दे येता पावनात्मक पर बाशावादी बांदी है के सिख्यानों समर्पत ओ संस्था जो सादारन चेतना नू मनुखी जीवन दे अंतम लक्ष दी प्रापती हित अधे आत्मक पंथ दे अंतरगात सजाग करके काडंदी संपूरन पर किर्यादी विवहारकता सैत गुर्मक बनावे नू टक साल क्या जा सगदा है उपरोकत पर किर्यादी विवहारकता दे उदेश दी पूरती हित श्री गोबन सिंग साइब जी दुवारा स्थापत कीती दमदी मीट साल अपनी एंप उमका नबारी है दमदी मीट साल ने गुर्बानी दे पाठ अर्थ बोध गुर्मत सिदात सिख प्रंपरावां सिख रैत मर्यादा गुर्बानी कीरतन सिख ते आस नाम सिमरन सेवा आद गुणा सहत संसार्ग ते अध्यात्म का ग्यान नाल शरशार गुर्मख रूहानु पैदा कीता अते समुची मनुखता दे कल्यान ली सेख पंथ दे परचार दे परसार हित तो रहा तरमध्यन ते अध्यापन ली केंदरी पुमका जड़ी उदी शब्द दी है तो शब्दी अगे जाके अध्यान ते अध्यापन दा मुखत रोहर होरने बढ़दा है अध्यान ते अध्यापन वेचे केंदरी पुमका अध्यादी उदी है दमदमी टकसाल एसे मुख नुकते नू लेके अध्याण भी कर दी है ते अधे आपन दे खेतर वेचे कार जिशीर है इस दी परमुख ते परता खूदा आरना संत ग्यानिय हर नाम सिंग खाल साजी द्वारा चलाई हो ये जडी सेमिनरा दी लड़ी है ए परमुख ते परता खूदा आरना है आज दे इस सेमिनार वेच जड़ा मेरे खोज पर्ची दा जड़ा विशा मैं सांजा कर चुका है जड़े गरंथा दा जिकर मैं पुस्तका दा जिकर इस पर्चे वेच गीता होना दी गिंती मैं पंदरा दे करीब कीती होई है सबतो पहला मेरे गरंथ दी एस विशलेशन दी लड़ी वेच पहला गरंथ जीवन चलका, दमदी मी टकसाल संपर्दा दी बंसावली ब्योरा, खालसा पंथ दी जीवन शेली, सिख त्यास अरंबले पड़ातो लेके अजोके काल तक पंथक मसलियां पर ग्या नातमक चिंतन पर पूर विचार, गुर्गोबिन सिंग द्वारा चलाई हुए टकसाल दे उ मेरी दा एहसास समू संगत नों दर्शन करना वाड़े नों हो जानदा है, जे करी कहले जावे कि इस गरंथ ने समुच्चे सिख पंथ नों सवय वेच समाया होया है, ता कोई आतकतनी नहीं, इस गरंथ वेच सिख पंथ दे सिदान तक आते वे बहारक फल्समें नों मी रू श्रीकुर्ग्र गुर्बन सिंग जी दे नदेड विखे दे रूप विचले आकरी समय दे चोजान वभाण करन दे नाल-नाल, श्रीकुर्ग्राण सायब नों गुर्गदी, गुरू पदवी देन समय नों विस्थार सहत रूपमान कीता गया है, ग्याँनी, संत ग्यानी वहjang सोंसे फिल्म भूटीक का की ईंड खवू करते हो दंधमा सिंघाोबसी गडंपू फिल्लों संह मुधू दोएरा dodo स्यरीक गूधिया पुर्णंट संहु जाटन बंटा फिल्न में प्रचियो कोば पागवेच संत ग्यानी गुरु बच्छन सेंग खाल साजी ने एक ब्राह्मान नाल होए गूड ज्यान में वारतालापनु कलमबंद कीता है जिसवेच मान बुद्धी ब्राह्म तरम ब्रहमांड आतमा ताप ग्यान आधवर गे जड़े शूक्षम संकलपा उनना सबंधी ब् दिया है इसे पागवेच बाबा गुर्मक संग जी डेमरु द्वारा रचितक प्रेम कवता दा उलेख मिलदा है जेदे वेच सानू प्रेम नू रभी प्रमार्थ दा सर्व उचित मार्ग तसवर करके प्रेम प्राप्ती दे सोमे नू में द्रिड करवाया है उपरंत नावली विदा रही रागमाला दी महांता उस दे परमार्थ कते अंतरीवी अर्थ नू रूप मान कीता है रागमाला दे अद्यातम कते रुहान नियत पर पूर अर्थ जग्यासू साधक लई मार्ग दर्शक बंदे हने इस पागवेच अंतला विशारामकली साध है इस दी पागदे रामब वेच इस गरंथ नू रचन दे परजोजन उस पष्ट करके गुरुनानक सहबत गुर्गोविन सिंग ताक दे जीवन बिरतानत नू बड़ी सूत्र किशैली वेच संता ने पेश कीता इस संत ग्याने गुरुबचन सेंग खालसा पेंडरावालयाने पद र गुर्गदी दित्ती एजडी कटना दा बड़ा विशेश जड़ा संता ने श्री गुरुमक परकाश वेच जिकर कीता है इस तो परंथ बाबा बंदा सिंग बादर द्वारा खालसा राई दा विशेश उलेख प्रावता मिसलां दे समें दा बिरतांत महराज अरंजी सिंग दे राईदी विथया सिख पतन दे कारन सिख लेरा नरंकारी निर्मले सेवा पंथी नामतारी कुके सिंग सवा आद दा बड़ी बाखूपी दे विद्वता पर पूर जड़ा उनना ने एदे विच जड़ा जिकर कीता है संखे पर जो कह सागते हैं कि ग्यानी संत ग्यानी बजन सेंग जीने सिख पंथ दे होंद विच आउन दे कारन गुरु नानक साहिव तो लेके उननी सो पंजार इस वी तक दे सिख ते हासनों इस ग्रंथ विच समाया हुया है अजया वडमुला ते वड़ाकारी कार्ज कोई सदारन पुर्ष नहीं कर सागदा इस ग्रंथ दी जड़ी तरती बदता संसारक ते रुहानियत दी सुमेलता सैत ग्यानात्मक चिंतन इस दे रिचेता नो सदारन तरातली पदर तो उच्चा उठा किसे रुहानी मंडल दा व सनीक रुहान दे जीवन बिरतान तनो विस्थार सैत दस्या ग्या जी दे वेच संत ग्यानी सुन्दर सेंग जी ब्रह्म ग्यानी मा पुर्खां दे दे गात समुचे जीवन काल विच लिया बच्पन तो लैके अंत्म स्वासा तक ने कटना वा चोजां ते अवस्थामादा द्वारा काली गई आन थक कालना सेवा उन्ना अंदर ली गुडू प्रती तडफ संत बिशन सिंग मुराले वाले नाल मिलाप उन्ना दी वेराग में बिरती अध्या आत्मिकता दे पांध हित त्रातली नेत गता दिया उच कदना कीमता दे नाल नाल उन्ना द्वारा कीती बंदगी ते जाप आध पर संगना जिकर संता ने साखी रूप वेच अजहे टांग नाल पेश कीता के हर एक पाठक दे हिर देनू टुम्ब दा अधे पाठक से जे इस संता दे जीवन तो प्रभावेतों के अध्या आत्मिकता दे पंध हित प्रेर तो जन्दा अपने आप क्वी शर्दा में बिर्ती सायत पावना पर पूर्शाली रहें कीता है जिसवेच संता दे विद्यक पसांगे वेच उन्ना दी पाउंच नुरूब मान कीता है संता ने व्याकर्न शाष्टर ग्यान संत्या ते अर्थ स्रीगुरु गरंथ साहिब सेख ते आस दे महान स्रीगुरु परता सूर्जगरंथ आद दा गैन अध्यान कारके उननों अपने जीवन दा हिस्सा बनाया उपरोकत रभी रुआ दे विशेह जिकर दे नाल संत अमीर सेंग संत खजान सेंग आद मापुरुखां दे जीमर बिरतांत नों भी संखेबता वेचेड़ा ब्यान क समेत सिंगां दे समेत लम्या लम्या जात्रावं भी कितियां गई हैं जिमें गुजरात मालवा मज्जा दौबा भारदेश गंगा दा कॉंब रियास दी परचार पंजा साहिव जात्रा चकांते काबल कश्मीर आद ब्यंत स्थाना दे जड़ा मापुरुखां ने इन स्था पाई रंती इर्सेंग जी खंड की इरतनी वाले जड़े ए मापुरुखां ने ना विशेश गोष्टां रेडिया हुंबिया रहें विचार विचार विट अंधरा हुंदार्या ते इना दा सनमाना दा विना दे वेच विशेश जिकरा गुर्मक परकाष दे से पाग वेच संतां दुवारा जड़ी गुर्तामा दी सेवा कराई गई ते उना दी सेवा दा जड़ा विशेश जोग दाने दे वेच बाग भुबी ब्यान कीता गया गुर्मत पर चार दौरान शर्दालुवां दौरा कीते गे प्रशना दे संतां दौरा दिते उत्रां दा विशेश जिकरा जिमें संतांवलो मूल मंतर, बीज मंतर, श्रिय खांडपाट सायब, सब ताहक पाठान दी लड़ियां, कोतरियां उपर देरे जोग दिता जन्दा सी आते दिवाना दी स्वापती उपर उंपरंत अमरत दा बाटा वित्यार कीता जन्दा सी एसे पाग वेच रादा स्वामी मात दा खंडण एदे वेसे पाग दे वेचे जिकर कीता गया माँ पुर्खान दीको दारन मैं सांजी करदा एदे गरंत विचो रहो सदा मन बाणी तन ते रादा स्वामी त्यागो मन ते माईया को समझाओ समझाए हटाओ संग दिनकी मूल न जाओ माँ पुर्खाने जेड़ा दे रूप वेच जेड़ी पूजा सी ओनु ओधा खंडण करके गुरु गरंसाइब जी दे लट लगन वास्ते प्रेरिया मैंनू संखेपता वेच ब्यान करदा हुया गर बाणि पाढ़ा दर्पन डूसरा गरं पत धर्पन उन्न में लिया हुया ईन्न जेडा जो गर्पाणी विचावनदे हैं सेथा नषबसंदा करता है पाय, करतार सिंह जी प्रेमी लंगयाने वाले इस खटरेरी ती त्यारी समय संध गयारी अगरी बचन सिंह अगर सा पिंटरा वाले हैं बहुत बहुत साय जोग दिता नाने संथ़ान दे शाजख्द गमनतोबाद वी प्रेमी जी ने जीवन दे अंतले पड़ा तक मैं थोड़ा तेज बोल रहे हैं मैं चौना के जड़े दमदमी टिक साल दे परमोख जड़े गरंथ ने जड़े जिननानों जड़े अदा आरबूद ने उनना दा जिकर आप जी नाल विचार सांजे पाचां बाकी इस तो जड़ा जिकर पोस्तकांदा वो मेरे पर्चे वेच कीता गया है संतां दे साजखांड गमन तो बाद प्रेमी जी ने जीवन ते अंतले पड़ाता का अन थका लणा लगातार बनाई रखी संगतां दे अरकाडड कथावा नू सरवन कारके अते प्रेमी जी द्वारा त्यार खरड़े नू अधार बना के एक गरंथ लिड़ा होंद में चाया इस गरंथ नू दो पागा मेंच मैं देखन दा जितन कीता इस गरंथ पहले पाग वेच दस गुरु सहबान दी बनसावली नू संखेवता परदान करदे होए गुर्मत दी रैनी बैनी बारे सरलता सैत संसकारा नू रूप मान कीता गया ज़ीमे जन्मसंसकार, विद्यसंसकार, अम्रतसंसकार, अनांदसंसकार, आंतमसंसकार दी महांता-अवशकता मर्याद दा आदनों गुरुतियास ते प्रमप्रा गत साखियां दियां उद अर्ना सैथ जान जाती दे मस्तगदा पागबर्णोना इस गरंथ दी वाड मुल्ली देन है इस गरंथ दा लिड़ प्रत्वं पाग सिद्धान तकता ते विवहारिक दा अट्टोट संगम है इस गरंथ विचो उगम रहे विवहारिक ग्याने समुची मनुखता नू आपने परकाश रही परकाश आते अजोके समय विच भी ए लगातार वेहन विच है इस गरंथ विच गुर्मत दी रहत मर्यादा नू सरलता सपष्टा सैथ सदारंग चेतना दा हिस्सा बनाया गया दी गल कर दे आता है बजजर को रहता है नाल एदी इस पर पूर जानकारी एदी पैदाइश जमें तमाकू दी गल दसी गई था तमाकू बरे उदी पैदाइश कितों होई ओदा सरीर देव पर एफेक्ट किया के सहा तक बुरी है एदा जड़ा जिकरा विशेह जिकरा एद इस गरंथवेच कीता गया जिमें गुर्परताव सूर्ज गरंथवेच वेका हवाला तनक तमाकू सेवी एदेव पितर ताज जाए पानी तागे हाथ का मदरा साम होई जाए तुमर अगे सकांध पुरान दा संताने हवाला जिता तुमर पानंग रतंग विप्रंग ग्राम सो शुकर है संसकारां तो परंथ इस पाग वेच पाथ दी मर्यादा दे संपूर्ण विदी विदा आन रूप मान कीता गया जिमें लगपशे प्रकार दे लगबग पाठान दा जिड़ा जिकर इस गरंथवेच संता मां प्रुखन कीता पहला सदार्न पाठ दूसरा स्रिय कांड पाठ तीसरा संपड पाठ चौथा सबताहक पाठ पंजमा कथा प्रदान आर्था संजुगत शेवा स्री दस्म गरंथ जिड़े इस शेपरकार दे पाठां दा विदी विदा आन ते संपूर्ण मर्यादा इस गरंथ वेच कवता रूप वेच मां पुरूखन ज मावली नू बड़ी सरलता सैद पेश कीता तां जो जड़ी सादारन चेतना दा वी हिसाए बन सके इस तो मैं अगला शुरू करदा अपना पी इस गरंथ दे दूसरे पाठ वेच गुरूबानी दे पाठ कां विद्यार्थियां कथां वाजकालें अती सुखेंता ते सरलता उचारन सेदा दितियां गयां समय सथान ते पर संगगतान मुख राख के किस शब्द नू पारा बोलना हावला करके बोलना पोला बोलना जां किस शब्द नू इकठा उचारन करना जां किसे शब्द उपर अधिक जा अगेतर लगागे उचारन करना ए विकार वियाकरन इक प्रशना दे शर्दा मही रोशनी तैत उत्तर व्याकरन दे उचारन सिद्धा दे सहत कठिन शबदावली नू सरलता सहत वख्यों ली अती सार्थक पूमकान बॉंदा है मेरे इस लड़ी दे वेचे तीसरा गरंथ दजिकर करके मैं थोड़ा समापती बाल लावाँगा श्रीकुर गरंशाइब जी स्टीक पहली पो थी एदे बारे मैं आप जी नाल विचार सांजे पौना श्रीकुर गरंशाइब जी स्टीक अनमोल गरंथा जेड़ा संथ बाबा ठाकुर सिंग जी अगवाई वेच दूसरी वार जनवरी उनीसो इक अनमे इसईव एच गुर द्वरा गुर दर्शन परकाष मेहता स्री अमर सारवी के परकाशित गीता गया ए न्मबर पहली बार गरंथे उनीसो चवत्तरी सिव एच परकाशित गीता गया सी इस गरंथ दे करता संद ग्यानी करता सिंग जी खालसान व्याख्या कारी दे कार्ज संद ग्यानी गुरुबचन सिंग जी ने ही जथे दे सिंगां दी बेंती पुरी प्राम कर देता सी प्रंतु रभी बुलावा जानकारन रंदेकार जी सेवा संदग्यानी करतार सेंग जी दे सेयाई एस गरंथ दी अंदुरूनी गवाही मताबक श्रीगुरु गोबिन सेंग जी तो सीना बसीना चली आ रही और थावली इस गरंथ दी बुन्याद है एस ग्रंथ दे परारांब वेच स्रीगरु ग्रंथ साहेँ नाम सिमन अमृत नाम दस ग्रु ऐसाइब आन्धे मंगलां उपरंथ संद ग्यानी गुरुबचण सिंगल साथा मंगल भी कीटा गया है उपरंथ इस गरंथ नूरचन दा प्रजोजन अते प्रारंबक निमरपावी बेनती रूप शब्दाना जिकर कीता। लोडिंदा ते सार्थक है। की बाणी गुर्मत दे सिदांते के वहारिक प्रपेख नुरू सुखेंता दे सरलता सैथ व्याख्या के सदारंचेतना दा हिसाब रोणा है। श्रीगुर्ण सायज दी टक्साली टीका कारी दा कारज संतावलों प्रारांब कीता गया। ये गरंथ निरोल टीका कारी तक मैं दूद नहीं रहन दा सगों व्याख्यादियां व्याख्यादियां व्याख्यादा अमार आहीं। श्रीट पागबांदा है। जिमें के मेरे दे आपको जिमें डक्टर परियन सिंग नानकिया। नमीनता दे प्रंपरादा जिडिये सुमेलता दी नमीनता दा प्रारांबी वी दमदमीटक साल दे विच्छें दावा। जिमें एक अपने संता ने अर्थ कीते अखी बाजों वेखना जिड़ा शब्दा। उसे तोका दे एकी बार अर्थ कीते गएने। बहुत विद्वता परवूर ते ओदे विच रुहानियद पर पूरी अर्थ कीते गएने। पिसादक चिंतक एक जड़ा मोडेंटाई दे अंसारसी जड़ा होदे विचों अर्थां दे जड़ी है शुरू वाद जड़ी उसे लड़ी दे विचों प्राराम भोजन दी है। एक गरन्थ निरोल टीगा ख़ी तै क महदूद नहीं रेंदा सद्गोव होदे एक पी नविदा औहरा ही जण जाती दे अ करिद्था पागे घख साली जयानी संपरदाया सरव सान्जा निजयमा जड़ा सारे गंगने महानिदा भोजन प country मापुर्खाने पtwर चीणावली यह जड़ी प्रशन सिद्धा जग यासुआ जा सिखांदे मुखां विचो परगटून देयन ते माप पुरुखां दवारा बौधीक ते अनबव ज्यान दी सुमेड़ता सैत शब्द दी शर्ण वेच शर्दा मही रोशनी सैत इना प्रशना दे जड़े उतर दिते जन्दे ते अनबव ज्यान दी विशालता दा जड़ा सैजे इंदाज जाओ जन्दा के किड़ी वडी विशालता सी इस तो बाद मैं एक लास्ट गल करके समाप्ती करदा जे कह लिए के गुरुबानी दी बहरुनी सरल व्याकरन सार अर्थावली पेश करन दे नाल नाल अंदुरु अर्वी मेरे इस जड़ा पर्चे दे वेचे काफी विशेषता एड़ी कीती गईया ते मैं संखेप वेच जड़ा एक जड़ी संद ग्यानिहर नाम सिंग खालसा पिंड्राण दौाला हूं जड़ी दू जड़ी पोथी एड़ी तीकागर्दी परकाशित कीती गईया ओदा मैं जिकर करके फिर मैं समाप्ती करदा जी तान्य श्रीकुरु ग्रण साइब जी स्टीक नामक सिरलेख जड़ा वा संद ग्यानिहर नाम सिंग खालसा जी दौरा दिता गया एदे बारे जिकर करदा के तान्य श्रीकुरु ग्रण साइब जी स्टीक दूसरी पोथी एक महान वड्ड आकारी ग्रन्था, जड़ा संदग्यानि हर नाम सिंखाल सा, पिंटराद वाल द्वारा मुखी दमदमीट एक साल वलो परकाशित कीता गया, रचित ते परकाशित कीता गया, एड़ा वा दस हिसी वेच संगतां दे सनमों कीता गया थी, इस ग्रंथ वेच दमदमीट एक साल दी अर्थ पर नाली नू अदार बना के शिरीगुरु ग्रंथ साहिव जी वेच दर्ज शिरी राग ते माज राग दे अर्थ कीते गयने इस ग्रंथ वेच दिते गया इस ग्रंथ वेच दिते गया ते विचार पापूर्थ विचार नाल पेश कीता गया उपरंथ स्री राग ते माज राग दी संपूर्ण ठीका कारी ते व्याख्या कारी कीते गया व्याख्या कारी दा जड़ा संपूर्ण टांचा जड़ा प्रंप्रा अधार्त ही है जिस तरह वड़े माँ पुर्ख वलनो जड़ी ए टीका कारी व्याख्या कारी जड़ी सेवा निबाई गई उसे त्रीके नाल संदग्या निहर नाम सिंग जी इस सेवा नो निबा रहे है ते मैं अपना इन्हों सामप करदा हुआ कैसागदा कि उपरोकत गरंथा दे विशिलेशन तो ये सिटा प्रावत उन्दा है कि दमदमी टकसाल सिखांदी ओ संस्था है जिसने सिख पंथ दे परचारते परसारती परमुखता साहत साहतेक तारमेक समाजिक ते राजनीतिक ते सब्याचारत हार पर पेखतु अपना वड आत्मक ग्याननाल ओत्पोत चेतना दे वेच जेतना दे रूप वेच रूपांतरित करंदे सम्राथ है ते दमदमी टकसाल दे मौझूदा मुखी संद ग्यानियर नाम सिंग खालसाजी पिंडरावाले उपरोकत संसारक ते देबमाई ज्यान दी परवातानू बरकरार राख के गुर्मत दे परचारते परसार वेच आपनिया बढ़ मूलिया सिवामा दे रहने